जन्वरी के अंतिम दिम्यानी की 31 जन्वरी को चंद्रमा का एक अलग ही रूप देखने को मिलेगा, जिसे की वैग्यानिकों ने सुपर ब्लू मून का नाम दिया है। को भी सुपर मून दिखा था और एक महीने में दूसरी बार पूर्ण चंद्रमा दिखने की घटना हो रही है इसी कारण इस परिघटना को ब्लू मून नाम दिया गया है। 31 जनवरी को चंद्र ग्रहन के बावजूद चांद पूरी तरह काला दिखाई देने के बजाए लाल रंग का दिखाई पड़ेगा। ब्लाड मून दरसल ग्रहन के दौरान सूर्य और चांद के बीच में धरती के होने से चांद पर प्रकाश नहीं पहुँच पाता। इस दौरान सूर्य के प्रकाश में मौझूद विभिन रंग इस पारदर्शी वातावरण में बिखर जाते हैं जबकि लाल रंग पूरी तरह बिखर नहीं पाता और चांद तक पहुँच जाता है। क्यूंकि उस तक केवल पत्वी के वायो मंडल से ही सूर्य की रोशनी पहुचती है। इसे ही ब्लाड मून कहते हैं अंतरिक्ष में कचरा। लेकिन इस बारे में जवाहर लाल नहरू प्लेनुटोरियम के HR ओफिस डॉर। HR मधुसूदन का कहना है कि ग्रहन हमेशा अपने आप में खास होता है। सुपरमून के वक्त चांद बड़ा नहीं हो जाता है बलकि वो अर्थ के काफी पासा जाता है इसलिए हमें साइज में बड़ा दिखाई देता है। चांद का लाल रंग धर्ती के अलग-अलग एंगल से देखने पर अलग-अलग दिखाई देता है। तबाह हो जाएगी। प्रकृती का गुस्सा लोगों का मानना है कि हमने प्रकृती को नश्ट किया है इसलिए अब प्रकृती उन्हें खत्म करेगी। चंद्रमा का लाल होना उसके गुस्से होने का संकेत है। इस बार असामान्य बात यह है कि सुपमून के साथ साथ पूर्ण चंद्रग्रहन भी पढ़ रहा है। इस प्रकार की घटनाएं 1900 के बाद से केवल 6 बार 1910, 1928, 1946, 1964, 1982 और 2015 में हुई थी। अच बचकर 48 मिनट। प्रहन समय दो घंटा 33 मिनट।